स्वागत है आपका नई धारा रेडियो की एक और पॉडकास्ट श्रृंखला में। यह श्रृंखला नई धारा के संस्थापक श्री उदय राज सिंह जी के साहित्य को समर्पित है। इस पॉडकास्ट में आप सुनेंगे उदय राज जी द्वारा लिखी कहानियां, संस्मरण व लेख। सुनना ना भूलें नई धारा रेडियो पर।
उदय राज सिंह की रचनाएँ पॉडकास्ट में आज सुनिए उदय राज जी का लिखा संस्मरण, श्रद्धेय जगजीवन बाबू। कुछ सुना आपने? क्यों, क्या बात है? राजा साहब ने एक हरिजन के साथ आज खाना खाया। नहीं नहीं, ऐसा कदापि नहीं हो सकता। राजा ज्ञानी है, वो पागल नहीं बन सकता। पंडित जी, मैंने आंख से देखा, एक ही चौका पर दोनों खाए जी। हरे राम हरे राम। अजी कौन था वो महाजन? महाशय वही जगजीवन। छी छी छी, हद हो गई। तय चुक तो राजा ही और उस राजा की ये मति हो गई। जय बम भोलानाथ, भगवान सुमति देहस राजा को। तो ऐसी चर्चा हो रही थी मेरे ग्राम सूर्यपुरा में उन दिनों। सन तैंतीस चौंतीस की बात है। पूज्य राजेंद्र बाबू के आदेश से मेरे पिता स्वर्गीय राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह बिहार हरिजन सेवक संघ के सभापति बनाए गए। जगजीवन बाबू उनके संयुक्त मंत्री बने। सूर्यपुरा में उन्होंने संघ की एक प्रांतीय बैठक बुलाई थी। प्रांत भर के हरिजन सेवी नेता पधारे थे वहां और उनमें जगजीवन बाबू भी आए। अभी अभी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी से स्नातक बनकर निकले थे। गहरा सांवला रंग, छोटी छोटी मूछें, जवानी से भरपूर शरीर। कम बोलते हैं, बुजुर्गों की ज़्यादा सुनते हैं। ऊपर से नीचे तक खद्दर से लैस, शुद्ध गांधी विचारधारा से भरपूर। पहले पहल इसी रूप में मैंने जगजीवन बाबू को अपने गांव में देखा था। मैं उम्र में बहुत छोटा था, इसलिए सभा समाज में नहीं जाता था। मगर चूंकि जगजीवन बाबू का मेरे पिता के साथ खाना एक भावी चर्चा का विषय बन गया, मुझे जगजीवन बाबू को कौतूहलवश देखना पड़ा। सन 1967 में इंडिया एक्ट ऑफ 1935 के अंतर्गत बिहार में बिहार विधान परिषद तथा बिहार विधानसभा की स्थापना हुई। मेरे चाचा सर राजीव रंजन प्रसाद सिंह उस विधान परिषद के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। हम लोग उनके साथ गांव से पटना आए और विधान परिषद तथा विधानसभा की दर्शक दीर्घा में घंटों बैठकर उन सभाओं के अधिवेशनों को देखने का मौका मिला।
जगजीवन बाबू सर्वप्रथम डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह, जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे बिहार के, उनके पार्लियामेंट्री नियुक्त हुए और पटने में ही उनसे मिलने का फिर सुअवसर प्राप्त हुआ। हरिजनों के ही नहीं, हम नवयुवकों के भी वो नेता थे और इस छोटी उम्र में भी उन्होंने बिहार के दिग्गज राजनेताओं की जमात को अपने व्यक्तित्व की छाप से प्रभावित किया। बिहार के उस नव प्रभात में एक कुशल पार्लियामेंटेरियन के रूप में उनका आगमन एक नई शुरुआत का सूचक बना। डॉक्टर अंबेडकर उन दिनों हरिजनों के एकमात्र नेता माने जाते थे और कांग्रेस के विरोधी भी। उस महान व्यक्ति के समकक्ष गांधी जी तथा राजेंद्र बाबू ने नवयुवक जगजीवन को ला खड़ा किया। राजनीति के उन अबड़धत्तों के सामने जगजीवन बाबू का प्रादुर्भाव सचमुच प्रभात की एक पतली किरण सा दिखा। सभी उनके राजनीतिक विकास को बड़ी सहमी सहमी दृष्टि से देखने लगे और गांधी जी तथा राजेंद्र बाबू की सूझबूझ पर सराहना के साथ ही साथ संशय की हल्की आवाज़ भी उठाने लगे। जिन्ना के समकक्ष कांग्रेस के मंच से मौलाना आज़ाद का गर्जन एक नाद ही था, बुलंद और दबीज। मगर उस भारी भरकम पद, दलितों के नेता डॉक्टर अंबेडकर की फौलादी आवाज़ के सामने नवयुवक जगजीवन की वाणी उन दिनों कोमल तरुणी की वंशी की फूंक की सदृश लगी। कांग्रेस और उसके विरोधी तथा साथी और प्राची और प्रतीची के सभी राजनेता उनके रणनीतिक जीवन के नुक्ताचीन बन गए। बिहार के वे लाडले थे, इसलिए बिहार ने उन्हें भरपूर प्यार दिया। मगर देखते ही देखते सारे देश ने उन्हें प्रेम और सद्भाव से प्रसन्न कर दिया और विरोधियों तथा अपने प्रेमियों के एहसास होने के पहले ही वे देश भर के नेता के रूप में उभर गए। बिहार के हमारे नवयुवक जगजीवन सारे राष्ट्र के आदरणीय जगजीवन बाबू बने और देश के क्षितिज पर उनके प्रथम प्रादुर्भाव के समय उनकी वो सुरीली बांसुरी की वाणी कुछ ही वर्षों बाद शंख निनाद के रूप में प्रतिध्वनित होने लगी। उधर 1945 में देश को आज़ाद करने की घोषणा लंदन में हुई और इधर दिल्ली में अंतरिम सरकार के मंत्रिमंडल की भी घोषणा हो गई। पंडित जवाहरलाल जी के नेतृत्व में बनी उस सरकार में सर्वश्री सरदार पटेल, राजेंद्र बाबू, डॉक्टर अंबेडकर, लियाकत अली खां इत्यादि के साथ स्वतंत्र भारत के प्रथम श्रम मंत्री के रूप में जगजीवन बाबू का नमूदार होना सारे राष्ट्र के लिए एक अभूतपूर्व घटना थी। आयु में जगजीवन बाबू उस मंत्रिमंडल के सभी सदस्यों के समकक्ष सबसे छोटे थे और सभी सशंकित थे कि इतनी छोटी उम्र में जगजीवन बाबू भारत सरकार के श्रम मंत्रालय का भार क्या ठीक ठाक संभाल सकेंगे। मगर वाह रे जगजीवन बाबू, उन्होंने वहाँ भी अपनी क्षमता तथा कार्यकुशलता का असाधारण परिचय दिया और उनके मंत्रालय के तत्कालीन तपा तपाए आईसीएस सचिव भी उनका लोहा मान गए।
भागलपुर के ही श्यामल धारीवाल आईसीएस, जिनसे मेरा व्यक्तिगत परिचय था, कुछ दिनों के लिए जगजीवन बाबू के सचिव थे और उन्होंने जगजीवन बाबू की कार्यक्षमता की मुझसे भूरी भूरी प्रशंसा की। कुछ दिनों के लिए मेरे बहनोई निर्मल चंद्र श्रीवास्तव आईसीएस भी उनके उप सचिव के रूप में कार्य कर चुके थे और दिल्ली में जब भी उनसे जगजीवन बाबू के विषय में बातें होती तो जगजीवन बाबू के नेतृत्व की प्रशंसा करते नहीं अघाते। ऐसी गहरी छाप थी उनकी अपने मंत्रालय के सचिवों पर। चालीस वर्ष की छोटी उम्र में ही जिस बुद्धिमत्ता तथा असाधारण मेधा शक्ति का जो परिचय उन्होंने भारत सरकार को दिया, वो सचमुच बिहार ही नहीं, सारे देश के लिए बड़े गर्व की बात हुई। उसके उपरांत और आज तक जगजीवन बाबू ने भारत सरकार के मंत्री के रूप में वित्तीय मंत्रालय को अपने नेतृत्व से प्रभावित किया और जिस किसी विभाग की बागडोर थामी उसे चमका कर धर दिया। अब तो देश में ये अंधविश्वास सा फैल गया कि जगजीवन बाबू को वही विभाग मिले जो सबसे ज़्यादा पेचीदा सवालों से भरा हो। फिर देखिए उसके भाग खुल गए, उसकी सारी समस्याएं हल हो गईं और बात भी सही ही दिखती है। देखिए, रक्षा मंत्रालय का उन्होंने भार लिया और तुरंत ही भारत पाकिस्तान युद्ध छिड़ा और अतिया को मुंह की खानी पड़ी और भारत के गले में विजय माल पड़ा। इधर भारत की करोड़ों करोड़ जनता भूखों मरने जा रही थी, बाढ़ भी, सूखा से तबाह भी। जगजीवन बाबू के कृषि मंत्री बनते ही गल्ले का भाव भी गिर गया और देश अनाज से भरपूर हो गया। और अब ये चर्चा होने लगी कि अनाज हम विदेश भी शीघ्र ही भेजने लगेंगे। इसी साल पंद्रह मई को पटने में अखिल भारतीय भोजपुरी सम्मेलन में देश के महान विद्वान आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तो लाखों की भरी सभा में ये ऐलान कर दिया कि सचमुच अब ये प्रमाणित हो चुका है कि जगजीवन बाबू जिस किसी मंत्रालय की बागडोर संभालते हैं उसकी काया पलट हो जाती है और उसके सारे व्यवधान दूर हो जाते हैं। जो बात अब तक काना कानी चल रही थी वो अब सभा परिषदों में खुले आम कही जाने लगी। कुछ लोग जगजीवन बाबू को सिर्फ हरिजनों के ही नेता मानते रहे, मगर पीछे उन्हें पता चला कि हरिजनों से ज़्यादा सवर्ण भी उन्हें अपना नेता मानते हैं। और मैं जब कभी जगजीवन बाबू का आशीर्वाद पाने उनके दिल्ली स्थित निवास स्थान पर जाता हूँ तो देखता हूँ कि देश भर से हर जाति, हर तबके तथा हर फिरके के लोग घंटों उनके द्वार पर अपना नंबर आने के मुंतज़िर बैठे हैं। क्या अमीर और क्या गरीब, क्या हरिजन और क्या सवर्ण, सभी उनके नेतृत्व के कायल हैं और उनके हिमायती हैं। ये जग जाहिर है कि जगजीवन बाबू किसी वर्ग विशेष या किसी जाति विशेष के नेता नहीं हैं, वो सारे राष्ट्र के शीर्षस्थ नेता हैं।
और जो कोई भी उनसे मिलकर लौटता है, वो कुछ पाकर ही लौटता है, कुछ खोकर नहीं। उनका काम हो या ना हो, मगर इतना तो उसे संतोष और इत्मीनान हो ही जाता है कि उसकी सहायता करने में जगजीवन बाबू ने कोई कोर कसर नहीं की। वैसे तो हानि लाभ, जीवन मरण, यश अपयश विधिहात, चाहे वो जिस उजलत में हो, जिस किसी भी परेशानी में हो, जो भी उनके द्वार में पहुंचा उसका काम हो ही गया। यही जगजीवन बाबू की सबसे बड़ी खुसूसियत है, जिसे उनके विरोधी भी मानते हैं। जगजीवन बाबू का विरोध भी कम न हुआ। चुनावों में उन्हें हराने की मामूली कोशिशें नहीं हुई हैं, मगर जगजीवन बाबू ने अपनी राजनीतिक सूझबूझ के द्वारा विरोधियों के सभी प्रयासों को सदा विफल कर दिया। उन पर कीचड़ उछालने की भी साजिशें हुई और होती ही रहती हैं। शायद राजनीति में ये क्षम्य भी है, मगर काली के हीले कलिया खाने वाले अपना ही मुंह काला करते हैं। उस काली पर कोई कालिया नहीं पुत सके आज तक। मसनद की रंगीनी में भी जिसने कभी अपनी सादगी में कोई आंच लगने नहीं दी, गद्दी नशीनी की नशीली छाह में भी अपने माथे को कभी डोलने नहीं दिया, और जो आज इस ऊंचाई पर उठ गया है कि वो नहीं, उसका ताज ही उसे पाकर अपने को गौरवान्वित समझता है, उस श्रद्धेय जगजीवन बाबू को भगवान शतायु करें, दीर्घजीवी बनाएं। मेरी तो यही तमन्ना है, यही प्रार्थना।
इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारी यह प्रस्तुति आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अन्य पॉडकास्ट्स, वीडियो इंटरव्यूज़ आदि के लिए नई धारा को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।